दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस साल की चार बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें Salman Khan की फिल्म Tiger 3, थालापति विजय की फिल्म लियो, टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath और Shahrukh Khan की फिल्म जवान शामिल है। और आपको बताएंगे इन चारों फिल्मों का आज का और अभी तक का टोटल Box Office Collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी Box Office पर बाजी और कौन बना 2023 का इंडिया का Box Office का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म हुई 2023 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और कौन सी हो चुकी है फ्लॉप। लेकिन यह जानने से पहले इस वीडियो को एंड तक देखना और आप Salman Khan, Shahrukh Khan, थालापति विजय और टाइगर श्रॉफ में से कौन से सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन हैं, अभी हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं Shahrukh Khan की फिल्म जवान के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता है, जवान फिल्म 2023 की बॉलीवुड की और इंडिया की काफी बड़ी फिल्मों में से एक थी और जवान फिल्म को इंडियन Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर 8,500 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया और 300 करोड़ रुपए के बिग बजट में बनाए जाने की वजह से Shahrukh Khan की फिल्म जवान ने Box Office पर रिलीज होते ही सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, क्योंकि फिल्म एक एक्शन से भरपूर फिल्म थी, जिस वजह से मास ऑडियंस को जवान फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई और 4.5 के दमदार रिव्यू मिलने की वजह से फिल्म अपने पहले ही दिन Box Office पर काफी बड़ी ओपनिंग लेने में कामयाब हुई और फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर कई रिकॉर्ड अपने नाम किए। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो Shahrukh Khan की फिल्म जवान को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए लगभग उनसठ दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक जवान फिल्म अभी भी Box Office पर कई थिएटर में चल रही, जिस वजह से फिल्म का अभी तक का जो कलेक्शन सामने आया है उस हिसाब से जवान फिल्म ने Box Office के 2023 के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और फिल्म अपने उनसठ दिनों में all over Indian box office पर 641 करोड़ 45 लाख रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। वहीं फिल्म का अभी तक का total world wide box office collection भी उम्मीद के मुताबिक काफी जबरदस्त रहा और फिल्म ने वर्ल्ड वाइड Box Office पर ग्यारह सौ तिरपन करोड़ रुपए कमाए और फिल्म Box Office पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर भी हो गई। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की दूसरी और इस साल की एक और बड़ी बॉलीवुड फिल्म Ganapath के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता है, Ganapath फिल्म में आपको टाइगर श्रॉफ जैसे बड़े स्टार कास्ट देखने को मिली थी और फिल्म को 200 करोड़ रुपए के बड़े बजट में बनाया गया, जिस वजह से फिल्म को ऑडियंस के बीच काफी थिएटर में रिलीज किया गया। लेकिन काफी अच्छी स्क्रीन पर रिलीज होने के बावजूद Ganapath फिल्म को Box Office पर ऑडियंस ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया और फिल्म की कहानी काफी बेकार होने की वजह से फिल्म Box Office पर बड़ी ओपनिंग नहीं कर पाई और टाइगर श्रॉफ का स्टारडम भी Box Office पर फीका साबित हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले ही दिन Box Office पर दम तोड़ते हुए दो करोड़ पचास लाख रुपए की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म का पहले हफ्ते का Box Office Collection भी काफी कम रहा। लेकिन अगर Ganapath फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath से पूरी उम्मीदें थी। फिल्म Box Office पर 300 करोड़ रुपए के क्लब में शामिल हो जाएगी। और फिल्म के ट्रेलर को लेकर भी ऑडियंस के बीच काफी अच्छा एक्साइटमेंट देखने को मिला था। लेकिन अभी तक का जो Ganapath फिल्म का Box Office Collection सामने आया है उस हिसाब से Ganapath फिल्म पब्लिक के हिसाब से बिल्कुल भी खरी नहीं उतरी और फिल्म Box Office पर भी कोई बड़ा धमाका नहीं कर पाई, क्योंकि फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए लगभग तेईस दिन से ज्यादा हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक Ganapath फिल्म का अभी तक का तेईस दिनों का total Hindi box office collection सिर्फ तेरह करोड़ ग्यारह लाख रुपए के आसपास रहा। वहीं film world wide box office पर भी कोई रिकॉर्ड नहीं बना पाई और film world wide box office पर सिर्फ इक्कीस करोड़ नब्बे लाख रुपए के आसपास कमाई करने में कामयाब हुई। और फिल्म दो हजार तेईस की सबसे बड़ी डिजास्टर फिल्म बन गई, जिस वजह से टाइगर श्रॉफ के फैंस का मानना है अगर आने वाले सालों में टाइगर श्रॉफ की कोई बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म नहीं बन पाती है तो टाइगर श्रॉफ का करियर भी खत्म हो सकता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी और इस साल की साउथ की काफी बड़ी फिल्मों में से एक लियो के बारे में। आपको बता दें लियो फिल्म में आपको थालापति विजय के साथ संजय दत्त और भी कई मल्टी स्टार कास्ट देखने को मिले थे। वहीं लियो फिल्म को भी तीन सौ करोड़ रुपए के बिग बजट में बनाया गया। वो फिल्म को वर्ल्ड वाइड Box Office पर छह हजार से भी ज्यादा स्क्रीन से मिली, जिस वजह से फिल्म को लेकर Box Office पर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला और साउथ की काफी अच्छी मास एंटरटेनिंग फिल्म होने की वजह से फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने फोर स्टार रिव्यू दिया और फिल्म को लेकर काफी तगड़ा वर्ड ऑफ माउथ होने की वजह से फिल्म अपने पहले ही दिन इंडियन Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब रही, क्योंकि फिल्म का पहले दिन का सभी लैंग्वेज का इंडियन Box Office Collection जहां चौसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए से ज्यादा रहा था, वहीं फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर दो हजार तेईस की सभी बड़ी फिल्मों के कलेक्शन को पीछे छोड़ते हुए एक सौ अड़तालीस करोड़ पचास लाख रुपए से ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब हुई। वो फिल्म दो हजार तेईस की सबसे बड़ी ओपनर फिल्मों में भी शामिल हो गई। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन और रिकॉर्ड्स की बात करें तो लियो फिल्म को लेकर माना जा रहा था फिल्म Box Office पर वर्ल्ड वाइड एक हजार करोड़ क्लब में शामिल हो सकती है, क्योंकि फिल्म के दूसरे दिन से लेकर फिल्म के पहले हफ्ते तक के कलेक्शन में काफी अच्छा कलेक्शन देखने को मिला था। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ही इंडियन Box Office पर दो सौ चौसठ करोड़ रुपए का आंकड़ा भी पार किया। वहीं फिल्म अपने पहले हफ्ते वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी चार सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। लेकिन इसके बावजूद अगर फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो लियो फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए आज चौबीस दिन से भी ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक लियो फिल्म अपने चौबीसवें दिन होने के बावजूद Box Office पर काफी ठीक ठाक प्रदर्शन कर रही है और फिल्म का चौबीसवें दिन का Box Office Collection लगभग इकतीस लाख रुपए से ज्यादा रहने की उम्मीद है, जिससे लियो फिल्म अपने चौबीस दिनों में सभी लैंग्वेज में all over Indian box office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाते हुए तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर लेगी। लेकिन film world wide box office पर अपने बजट से लगभग दो गुना से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रहेगी और film world wide box office पर इस साल की साउथ की सभी फिल्मों के कलेक्शन को पीछे छोड़ते हुए 600 करोड़ क्लब में शामिल हो जाएगी, क्योंकि film world wide box office पर 602 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन कर लेगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की आखिरी और इस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड फिल्म Tiger 3 के बारे में। जैसे कि आप सभी को बताया, Tiger 3 film box office पर रिलीज हो चुकी है। वो फिल्म Box Office पर काफी रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। लेकिन अगर Tiger 3 फिल्म के बजट, स्क्रीन काउंट और first day box office collection की बात करें तो Tiger 3 फिल्म को 300 करोड़ रुपए के बिग बजट में बनाया गया। और अगर फिल्म की स्क्रीन काउंट की बात करें तो Tiger 3 फिल्म को स्क्रीन के मामले में जवान फिल्म से कम स्क्रीन से मिली और फिल्म हिंदी Box Office यानी ऑल ओवर इंडिया में लगभग 5000 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज हो रही। लेकिन अगर फिल्म के रिव्यू की बात करें तो ओवरसीज से फिल्म का रिव्यू सामने आ चुका है और ओवरसीज Box Office पर Tiger 3 फिल्म रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब हुई, क्योंकि Tiger 3 फिल्म को ओवरसीज Box Office पर काफी ज्यादा पसंद किया गया और Salman Khan के फैंस के साथ साथ पब्लिक ने भी फिल्म को लगभग 4 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा है फिल्म में आपको एक्शन से लेकर इमोशन और फाइट सीन काफी ज्यादा देखने को मिलेंगी। और कईयों का तो कहना है फिल्म में आपको ऋतिक रोशन के साथ साथ जूनियर एनटीआर का भी कैमियो देखने को मिल सकता है, जिस वजह से फिल्म एक पावरफुल पैक के साथ आएगी और हो सकता है फिल्म Box Office पर रिलीज होते ही ओपनिंग डे के सारे रिकॉर्ड तोड़ दे, क्योंकि अभी तक की जो रिपोर्ट सामने आ रही है उस हिसाब से Tiger 3 फिल्म की एडवांस बुकिंग लगभग 20 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है, जिस वजह से फिल्म के मॉर्निंग के शो के बाद ही फिल्म को लेकर काफी जबरदस्त ऑक्यूपेंसी देखने को मिलेगी और हो सकता है फिल्म के दोपहर और नाइट के शो में फिल्म की ऑक्यूपेंसी हाउसफुल हो जाए। और अगर फिल्म को लेकर काफी तगड़ा वर्ड ऑफ माउथ हुआ तो Salman Khan की फिल्म Tiger 3 अपने पहले दिन हिंदी Box Office पर लगभग इक्यावन करोड़ रुपए से ज्यादा की ओपनिंग कर लेगी। लेकिन अगर फिल्म के world wide box office collection की बात करें तो जैसे कि आप सभी को बताएं, Salman Khan की ओवरसीज Box Office पर काफी तगड़ी फैन फॉलोइंग है और पूरे दुनिया भर में Salman Khan के फैंस काफी तादाद में है, जिस वजह से हो सकता है Salman Khan की फिल्म Tiger 3 अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर 100 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करे। और रिपोर्ट्स भी आ रही है फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर 105 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर सकती है। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो Salman Khan की फिल्म Tiger 3 का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में Shahrukh Khan की फिल्म जवान मारेगी बाजी। लेकिन आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे 2023 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म और कौन से सुपरस्टार को कहोगे 2023 का इंडिया का Box Office का सबसे बड़ा सुपरस्टार? आपकी राय हमने कमेंट कर जरूर बताओ। वीडियो आया तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें।